नमस्कार साथियों मैं हुद कमर समारा ही और आप देख रहे हैं डाइट बार्डिर जाला संचारिक यूट्यूब चैनल डाइट एडुकेशन बार्डिर जी है बार चले की क्लास परस के सामाधिक विज्ञान की और सामाधिक विज्ञान में तर्चा करें थे राजिती शास् हमने पिछने सेसंस में लोगकंत्र की बारे में बताया था लोगकंत्र गाहन बताया था लोगकंत्र की परिवास बताया थी लोगकंत्र की विशेषता बताया थी लोगकंत्र के विभीन ग्रूपों में चर्चा की और लोगकंत्र के विभीन दृष्टिकों में चर्चा की आज हम लोगकंत्र की विसेश्थाओं और लोगकंत्र के आवज रापक रेचेंट पर चर्चा करेंगे। देखते हैं, यह में आपको रहना लोगकंत्र की प्रूप विसेश्थाई जिनके बारे ने चेटना थी, लोगकंत्र जन्ता का असास है। बिल्कुल अपना आप इसकोच है, परिवासास से ही विसेश्थाई बनती है। सबसे पहले विसेश्था है जन्ता का सासन। जोट से देखे, जैसा की प्राइन हिंकल ने कहा था जन्ता का अधन्ता के लिए जन्ता के लोगकंत्र त्वद्वारा क्या दाने वाला सासन। कुछकार करती है कि हमारी सरकार को संदों हुगी और जंता को पच्छत करने का अधिकार ये पिरले से सटें दूसरी विशेस्ता देखें जन्ता वारा कि लोग लंद्र में जंता ही अपने पुतिनितियों को शुनती है और इंदा के प्रतिनिती ही सरकार के निर्मान करते हैं इस प्रकार से लोग लंद्र में जंता गईक होता है और यह को गया था न कि वोज शासन करने वाली उन्हें साम हम्तार्त करता नहीं काया है तीसरी विसेश्टा देखे इसकी लोग कंत्र साथन एक साधन थे तो चीज़ें होते हैं साधन और साधन को से लोग कंत्र एक साधन है साधन नहीं इसे साधन नहीं जा सकता है कि लोग कंत्र में जो जनता है वह प्रतिक स्रूम से अपने प्रतिनितियों को चुंति है और अपने प्रतिनिति ही आगे चलकर साधन करते हैं और उनके जो भी निर्णे होते हैं वो जनता के हित्मे होते हैं अब यहां किसी प्रकार का कोई जाती वार नोबार फिरलिंग भेड़ पाउ नहीं होता है। तो यह आपने आपके कहीं है कि लोग दंद्र पर शादर के उपने जा गया है। शादर के उपने हैं। अगर यह जनता के पृति उत्तर दाई साथन जैसा करता है। लोग दंद्र कैसा साथन हैं जिसमें सव उत्रूरता तो जनता के आजों नहोंती है। और सरकार के जो दुमाइंदे हैं सरकारिक कारिंदे हैं या यह कहें कि जो नौकर साही प्लस दिनारगी ची के लोग हैं वह किसी ने-किसी उर्त में सरकार के प्रति उत्तर दाई साथनुत्याएं लोग कंत्र में जो भी सासन होता है वो जनता के एक इत्में किया धता है। क्योंकि संपुरभुता जनता की होती है। करें स्रेक्स फ्रवाज वी Haasasm लोगद्र विपे शासन विळी करने विदि को काहिं दे लिज ने लिदीक है तो लोग आसरे विटाश सिंद्र लोगद्र में यह हमेरा जनता के इतमे ध्यारा कालता है कि यहां चानुनस्ते से किसी की शाब कोई भेद बाव नहीं किया धाता और नहीं किसी कुर कोई विशेसर अधिकार रख़रादा तो मूल बात याए हमें तो पांथ विशेष्टा है देखी पांथ विशेष्टा हुआ यह थी कि सबसे पहला यह जन्ता का शासन है जन्ता के दौरा मिमिट शासन है और लोग कंद्र शासन एक साधन है साध्यली जन्ता के पड़ती यह उत्तरलाई सासन है और लोग कंद्र विकास सीन सासन है विजी का सासन है अड़ात कानूर समख सासन है यह कानूर की दिश्टी से सभी को समा रखा गया है किसी के साथ कोई असमानता या विशेष्टा का नहीं है आगे पढ़ते है देखिए अब आती है लोग कंद्र की आनोच रात्पक विएचना आनोच रात्पक विएचना में हम दोनों परसों को देखेंगे तो रोगतंत्र के गुण ही बटाई में तो यहां वोगतंत्र के 12 भुण है हमारे इस सेशन में हम 6 मों पे पिस्तार से चरचा करीं अगले सेशन में और लोगतंत्र के गुण रहीं है चर्क उनको और लेंगे यानि कि लोग दंत्र से हमें क्या फाइदे हैं जंता को क्या फाइदा है सरकार को क्या फाइदा है लोग दंत्र में सभी के हितों का धान रखा गाता है चाहिए वो गरीब हो चाहिए अमीर हो किसी जाती काहो किसी के साथ किसी की प्रकार का भेवाव नहीं किया जाता है अगर लोग दंत्र का प्रकार को सकती होती थी यहां लोग दंत्र में कोई किसी का दमन नहीं कर सकता है तो उसी बात जो कुछ होता है वो सामने है इसलिए कहीं भी यह नहीं कह सकती है कि कोई भी निने किसी से चुपने भी होते हैं है तो यह उसर्ष आसने कि इसमें जो सरकार चुली जाती है वो जन्ता अभारा ही चुली जाती है है अब देखिए लोग कान्तर के मार्ड़िम से ही आउ व्यक्ति आव बच्चा एक पर नोग कान्तर वारे में रायलीती के वारे में जालता है जब प्रत्यक सुनसे जन्ता अपने नुमायदों को चुंती है अब एक उपर से नीचे तक है अब सिद्धि सिभात है निर्वाचित प्रणाली है अमारी वहिसमताजीका प्रणाली है तो इस प्रकार से किस्तानी सासने सब्सक्राइब को राजिती की जानकारी होती है और राजिती की जानकारी होती है तो यह जो कहूं अगर रोग तंतर नहीं होता ताना साहिस आसन होता अधिनाय कवाल ऑद रात अंत्र होता तो जन्तरा को यह समझ लिक का मोकारी मिलता की सरकार का चैनके से होता है उनकी क्या भूमी का है या हर वेक्ति जानता है कि उसका अधिकार क्या है पर नेतिक सिक्षा का साथ लोगतंत्र नेतिक शिख्षा अब आंदे नेतिक शिख्षा क्या होती है जो नेतिक मुल्यों पर अधाय थे हमें लोगतंत्र के गुणों में नेतिक लोगतंत्र के रुपी देखे थे तो यहां ही बात हूंगा कि लोगतंत्र का सबसे बड़ा बड़ जो है वो है नेतिक हम आपसी भाईचारे को प्रजातान्थिक तएक शिक्षा है और सबसे बड़ी है लोग तंद्र देश्वंति की सिक्षा कि क्योंकि लोग तंद्र में अपनी अपनी जिम्मेवाई समझता है कांप अधिकार मेरा है जो हो दो जो मेद ऑफ gültने काप के दियसा सब्सक्राइब करें तो राष्ट्र भावना की दागरती में लोग कंत्र की महत्व प्रुम्भूबी का हिदा करांती से सब्सक्राइब कि कोई बात की लेकिर तुद्हां सब्सक्राइब यूसे पिरावना जैसा कि भावनाओं में विद्रों की सभावना होती है जासा कि बाके शासर मिवारे विद्म ऐा थन्ति रहती है तो सास्रेओं हम द multifon सब्सक्राइब और आप हमारे एक्सपर्स को देखकर आप कमेंट्स करें ताकि हमें मेरी कुर्जा मिन्सकी मुलाकात होगी आपसे अगले सेस्में तब तक के लिए विदा नश्का